हेलो फ्रेंड्स, आज हम ऐसे फल के बारे में जानते हैं जो शरीर की 90 प्रतिशत बीमारियों पर कारगर है और शरीर को तंदुरुस्त और तारुण्यपूर्ण रखता है। वह फल है AVALE. AVALE एक आश्चर्यजनक, अद्भुत और जादुई फल है और शरीर की लगभग सभी बीमारियों के इलाज में सहायक है। यह अपने आप में एक फार्मेसी है और इसे पौष्टिकता का खजाना भी कहते हैं। यह हमारे शरीर के लिए वन मैन आर्मी है जो किसी भी रोग को शरीर के पास भटकने नहीं देता। सिर के बाल से लेकर पाँव के नाखून तक सभी अवयवों के लिए लाभप्रद है। यह बाल, आँख, मस्तिष्क, मुंह, नाक, गला, डाइजेस्टिव ट्रैक्ट, हृदय, लीवर, पेट, किडनी, गॉल ब्लैडर, खून, हड्डियाँ, त्वचा ऐसे सभी को स्वास्थ्य प्रदान करता है। गंभीर से गंभीर बीमारियों में शरीर की रक्षा करता है। आयुर्वेद में आंवले को उसमें पाए जाने वाले गुणों के कारण श्रेष्ठ माना गया है और अमृततुल्य होने के कारण उसे अमृत फल भी कहते हैं। च्यवन ऋषि आंवले से बनी औषधि का सेवन करके वृद्ध से युवा बने थे, ऐसा कहा जाता है। यह हर मौसम में सभी आयु वर्ग के व्यक्तियों द्वारा खाया जा सकता है। AVALE किसी भी रूप में सेवन कर सकते हैं। कच्चा AVALE, AVALE कैंडी, AVALE पाउडर, च्यवनप्राश, त्रिफला चूर्ण, मुरब्बा, चटनी और अचार किसी भी प्रकार से सेवन करने से शरीर को पोषक तत्व प्रदान होते हैं। ताज़े अच्छे पके हरे आंवले का 25 ग्राम जूस एक गिलास पानी में सवेरे खाली पेट पीने से शरीर पुष्ट होता है और शरीर में स्फूर्ति आती है। एक परीक्षण में यह देखा गया है कि विश्व की 3000 एंटीऑक्सीडेंट रिच खाद्यों में AVALE नंबर एक पर है। अब जानते हैं आंवले में ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जो किसी भी बीमारियों से लड़ने में समर्थ है। तो सबसे महत्वपूर्ण है इसमें भारी मात्रा में पाए जाने वाला विटामिन सी। विटामिन सी हमारे शरीर के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, जो प्रोटीन मेटाबॉलिज्म में उपयुक्त है और इसमें एंटीऑक्सीडेटिव गुण है। यह शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। इसमें calcium, phosphorus, magnesium, potassium, iron और vitamin A, B complex, antioxidant और डाइटरी फाइबर भी रहते हैं। इसमें मौजूद पॉलीफिनॉल कैंसर से लड़ता है। इन सबसे AVALE बड़ा ही शक्तिशाली बनकर शरीर की रक्षा कैसे करता है, जानते हैं। AVALE मनुष्य को चिरतरुण रखता है, बुढ़ापे की प्रक्रिया को धीमा करता है। इसे सुपर फ्रूट भी कहते हैं। इसमें पाए जाने वाले एंटीऑक्सीडेंट टिश्यूज़ को नुकसान नहीं पहुंचने देते। AVALE हृदय रोगों की रोकथाम करता है। हृदय रोग उच्च कोलेस्ट्रॉल के कारण होता है। AVALE बैड कोलेस्ट्रॉल बनने नहीं देता और रक्त कोशिकाओं में रुकावट नहीं आती।
इसके सेवन से डायूरेटिक एक्टिविटीज़ बढ़ती है, जिससे मूत्र का उत्सर्जन बढ़ जाता है। इससे अवांछनीय टॉक्सिक सॉल्ट, यूरिक एसिड शरीर से निकल जाते हैं। यह पाचन क्रिया को बढ़ाता है और इसमें बहुत ही ज़्यादा फाइबर रहता है। यह शरीर में ब्लड शुगर को भी घटाता है। इसमें पाए जाने वाले एंटीऑक्सीडेंट की वजह से रोग प्रतिरोधक क्षमता भी बढ़ती है। यह गॉल ब्लैडर स्टोन होने नहीं देता, अल्सर की रोकथाम करता है। इसमें पाए जाने वाले एंटीबैक्टीरियल गुणों के कारण शरीर में एसिडिटी का स्तर घटता है। यह लीवर की भी कार्य क्षमता बढ़ाता है। इसमें पाए जाने वाले विटामिन ई के कारण यह आँखों के लिए भी उपयुक्त है और आँखों की रोशनी को इम्प्रूव करता है। यह रक्त को भी शुद्ध करता है। इसमें पाए जाने वाले एंटीऑक्सीडेंट हीमोग्लोबिन और रेड ब्लड सेल्स की संख्या बढ़ाते हैं। यह हड्डियों को मजबूत बनाता है। इसमें कैल्शियम की मात्रा अधिक रहती है। यह ऑस्टियोक्लास्ट की संख्या घटाता है, जो हड्डियों को कमज़ोर बनाते हैं। यह शरीर को ठंडा रखने में मददगार है। इसमें विटामिन सी बहुत ही अधिक मात्रा में रहता है, जो शरीर को उष्णता और प्रकाश से बचाने के लिए कवच जैसा काम करता है। इससे हमारी त्वचा शीतल रहती है और गर्मी का भी उचित प्रतिबंध करता है। आंवला मस्तिष्क का भी पोषण करता है, स्मरण शक्ति को बढ़ाने में और इंटेलिजेंस बढ़ाने में मददगार है। इसमें एंटीबैक्टीरियल गुण होने के कारण यह पीलिया को भी प्रतिबंधित करता है। यह कैंसर की रोकथाम में महत्वपूर्ण है। इसमें पाए जाने वाले भरपूर एंटीऑक्सीडेंट फ्री रेडिकल्स का मुकाबला करते हैं और कोशिकाओं को नुकसान नहीं पहुंचने देते। यह भी देखा गया है कि इसमें उच्च कीमोथेरेपी ड्रग जैसे कैंसर के ट्यूमर की रोकथाम की ताकत है। यह बालों को सफ़ेद होने से रोकता है, डैंड्रफ की रोकथाम करता है, हेयर फॉलिकल्स की ताकत बढ़ाता है और नैसर्गिक कंडीशनर का काम भी करता है। यह त्वचा को बहुत साफ और चमकदार बनाता है। इसमें पाए जाने वाले विटामिन सी के कारण त्वचा को साफ, मुलायम और यूथफुल बनाता है। यह एक्सफोलिएटिंग एजेंट का काम करता है और मृत कोशिकाओं को नष्ट करता है। आंवले का रस चेहरे पर लगाकर 30 मिनट तक छोड़ दे, त्वचा साफ और चमकदार बन जाएगी। आंवले का रस अदरक के टुकड़े और शहद एक साथ लेने से गले की तकलीफ से राहत मिलती है। इस तरह आंवला शरीर को स्वस्थ, निरोगी और तरुण रखने वाला स्वास्थ्यवर्धक फल है। इसका सेवन हर रोज़ ज़रूर करें। धन्यवाद।